अंजाप आम आदमी पार्टी अक्सन नशे के खिलाफ खड़ी दिखाई देती है ये तस्वीर देखिए जिसमें आम आदमी पार्टी शराफ माफिया के खिलाफ खड़ी दिखाई दे रही लेकिन एक दिल्चस्प केस हमारी टीम ने खोजा है जहां आम आदमी पार्टी एक ऐसे व्यक्ति को बड़ाबा दे रही है जो शराब का कारोबारी है जी हां हम बात कर रहे हैं नवदीक संगा की जो के आजकल आपके परवक्ता है और आखिर एक इनसान जो शराब का कारोबारी है उसको आम आदमी पार्टी जैसी साफ सुतरी पार्टी बड़ावा क्यों दे रही है आखिर इसके पीछे वजा क्या है हमारी पर्ताल में ये भी सामने आया कि नवदीक संगा हरपाल चीमा का सलाहकार भी है अब ये तो कोई आम आदमी पार्टी का ही बता सकता है कि आखिर क्यों आम आदमी पार्टी का पंजाब युनिट एक शराब कारोबारी को परमोट कर रहा है शराब से आई दिन पंजाब में कई लोग मरते हैं ऐसे में पंजाब में आम आदमी पार्टी की तरफ से शराब कारोबारियों को अपनी टीम में शामिल करना कहीं न कहीं लोगों को गल्त लग रहा है और इसके चलते पंजाब के निवासी आहत भी हैं नवदीब संगा धरम कोट और मोगा में आपकी तरफ से परचार कर रहे हैं पिछली बार मोगा से आम आदमी पार्टी ने एक वकील को टिकर दिया था जिसकी मोगा में बहुत ही सहारना हुई थी लेकिन इस बार मोगा में एक शराब कारोबारी नवदीब संगा को बढ़ावा देने से लोगों में काफी रोश है हमने कई आप समर्थकों से बात की वहीं आपको एक टवीट दिखाते हैं जो दिल्ली के आम आदमी पार्टी के शोशल मीडिया मेंबर ने किया है जिसमें उन्होंने पार्टी को नवदीब संगा के नाम पर विचार करने के लिए कहा है ये देखिए टवीट में उन्होंने लिखा है नवदीब संगा की ग्राउंड रिपोर्ट ठीक नहीं है अब देखना होगा के पंजाब यूनिट ये बात पार्टी हाई कमांड तक पहुचाती है या नहीं आपको बता दे NCRB की रिपोर्ट के मताबिक पंजाब गैर कानूनी शराब की वज़े से मोटो के मामले में दूसरे नमबर पर है ये हम आपको एक इंडियन एक्सप्रेस की न्यूस दिखा रहे हैं जिसमें ये साफ लिखा है पंजाब आप यूनिट ऐसे शराब कारोबारी के साथ क्यों है ऐसा क्या सबंध है ये देस्प है क्या आम आदमी पार्टी को साफ सुथरे निताओं की कमी है जो पार्टी ऐसे लोगों को साथ रख रही है शराब की वज़ा से पंजाम में कई घर उजड गए हैं कई और त्यार हैं नवदीब संगा जो के एक शराब कारोबारी है वो आम आदमी पार्टी का प्रवक्ता भी है हमारा सवाल यही है के आम आदमी पार्टी के पास सिर्फ शराब कारोबारी ही बचे हैं जिन्हें प्रवक्ता या बड़े पद दिये जा रहे हैं नवदीब संगा के इतिहास की बात करे तो वो पहले कॉंग्रेस में थे वहां से छे साल के लिए निकाल दिये गई तो अकाली दल में आ गई अकाली दल ने टिकेट नहीं दिया तो अब आम आदमी पार्टी में आ बंद कर दिया है अब देखना होगा कि पार्टी हाई कमांड इस मामले का संग्यान कब लेती है